मारा first word है devolution devolution का मतलब होता है transfer करना मतलब उसकी जगह change करके किसी दूसरे जगह पर भेजना या रखना delegation या decentralization centralization मतलब किसी एक person के पास authority होना उसके बाद वो distribute कर देता है मतलब transfer कर देता है किसी और person के पास that is decentralization devolution से हम याद इस रखेंगे devolution का देव अलग कर देंगे तो देव किसी का नाम होता है कोई person है देव नाम के और lotion sounds like lotion तो कोई lotion किसी को दे रहा है मतलब lotion transfer कर रहा है ऐसे याद रखो next word है sooth sooth का मतलब होता है shant, calm, pacify, quiet so sooth से हम याद रखेंगे हिंदी वाली सूद बूद it sounds like हिंदी वाली सूद बूद हम generally बोलते है कि किसी person ने सूद बूद खो दी मतलब जो mentally disturbed है okay मतलब वो शान्त नहीं है वो disturbed है so उससे हम कहेंगे sooth बूद वाला सूद that is shant then buoyancy buoyancy का मतलब हता है flexibility enthusiasm और cheerfulness buoyancy से हम याद रखेंगे it sounds like बूद बूद बॉद बॉद परच्छेस करना and buoyancy sounds like fancy so कोई fancy चीज बॉद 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 परच्छेस करना है एंथुजियास्ट, वह एंथुजियास्ट से भरा पूरा है, शेयर फुलने से उसमें, तो हमको एक एकस्पेंसी चीज चीज हम भाइक कर रहें, तो हम फ्लेक्जी बेले इसे याद रखेंगे, देगे, नेक्स्ट वर्ड है, डॉफ टेलिंग, डॉफ टेलिंग का मतलब होता है, मर्ज करना, युनाइट, फिट टूगेदर, एक दूसरे के साथ बदा हुआ, डॉफ टेलिंग से हम याद रखेंगे, डॉफ सोप का ब्रांड है, उसके बाद, टेलिंग से सिफ टेल हम ले लेंगे, तो हिंदी वाला तेल याद रखो, तो डॉफ तो सोप का ब्रांड ह है, तो उसने ओईल का भी ब्रांड निकाल लिया, मतलब उसमें मर्ज कर दिया, उसने ओईल ब्रांड के साथ, ऐसे याद रखो की डॉफ और टेल, तो तेल, रेमिटिंग, रेमिटिंग का मैंने किसी लास सेशन में में बताया था, तो रेमिट का मतलब होता है, मनी, ट्रां से भीजते है, तो रेमिटिंग, तो रेमिटिंग, तो रेमिटिंग से हम याद रखेंगे, कोई किसी से मिलने जा रहा है, तो रेमिटिंग से हम याद रखेंगे, कोई किसी से मिलने जा रहा है, तो रेमिटिंग से हम याद रखेंगे, कोई किसी से मिलने जा रहा है, मतलब Accruel का मतलब होता है Increase, Accumulate, Accumulation, Ideation तो Accruel से हम याद रखेंगे, Accruel sounds like Accru तो Crueel से हम याद रखेंगे, Crueel sounds like this cruelty तो कोई Accru है, जिसकी cruelty बढ़ती जा रही है, उससे हम याद रखेंगे Increase Cilling, Cilling का मतलब होता, Maximum Limit या Upper Limit तो हम हमारे Roof से मतलब Cilling से हम याद रखेंगे, That is our Upper Limit बस वही तक हमारी जगया, उसकी उपर नहीं है, That is Upper and Maximum Limit Staggered, Staggered का मतलब होता है Stunt, मतलब Surprise रहना आज चर्डिया जगित, Amazed, Staggered से हम याद रखेंगे, This Tag और कोई Red Color का Tag इसी ने लगा दिया आप पर, तो हाप Surprise रह जाओगे, Shocked रह जाओगे, Amazed Done Discretion का मतलब ही बताया था किसी सेशन में, Option, Choice या Willness तो This को अलग कर देंगे, It sounds like T-E-H-I-S वाला This and creation, Discretion, creation sounds like Discretion तो कोई बोल रहा है या बोल रही है कि हमें बस यही creation चाहिए, वाला This creation मतलब वो Particular Option ही चाहिए, That is Option, Done Dwindle तो Dwindle का मतलब होता है Decrease, Decline या Fall रखाम होना तो Dwindle से याद रखेंगे यह Win किसे ने इतनी efforts लिए है कि वो Winner रहा, Win हो गया, उसके बाद वो Dull हो गया मतलब उसकी एनरजी जो है, वो Decrease हो गया पहले Win होआ, फिट डल होआ, That is Dwindle तो यह थे आज के हमारे 16th August 2022 की The Hindu Vocabulary with Memonics So that's all for today Thank you